तरफ शेक बच्चन की हालत में भी जुधात, नानवटी अस्पताल ने जारी किया बयान, कहा अमिताब को हलके लक्षन, आइसोलीशन यूनिट में भर दी, अभी शेक बच्चन ने ट्वीट कर कहा, पिता और मैं दोनों अस्पताल में सभी से साथ खानी रखने की अपी, ना पारिकाननदा और उनके बच्चों की रपोर्ट भी नेगिति, अमिताब च्चन की चारो बंगले सीब, BMC ने सानिताइजीशन का काम किया, बंगले में काम करने वाले 30 स्टाफ का कोर ना टेस्ट, BMC ने कार ना की चेन भूनी शुरू कि, अंभाइ में अमिताब च्चन के बंगले जल्जा का सानिटाइसेशन BMC ने सानिटाइस किया जल्जा बंगले में हमिताब की स्टाफ का भी आंतिजिन-टेस्ट सबके सांपन लिये गए अमिताब अच्छिं का बंगला जल्जा concentrate zone गोषित चारो तरफ बारेके थे अमिताब के बंगले प्रतीकशा को भी किया गया सानिटाइज BMC ने चलाया sanitization drive जू में अमिताब के जनक बंगले को सानिटाइज किया गया बंगले में अमिताब का तफ़त है अमिताब के बंगले वत्स में भी BMC ने पोस्टर लगाया गेट पर प्रतिबंध छेतर का बारा लगाया जल्द सलामती के लिए देश फर में दुआएं बॉलिवुड हस्तियों ने भी अमिताब के जल्द ठीक होने की कामना की कहा आप तक पहुँचे मेरी दूआ और सकरापना को उजा अनुने अमिताब को बताया चैंपियन कहा आपकी अच्छी सेहत और खुशी जल्द वापस लोटेगी अनुपम खेर बोले अमिताब ने अपने मनुबल से जीवन में हर मुश्किल को हर मुश्किल पर वज़े पाई है कॉरणा के खिलाफ लड़ाई की जीप कर लोटेंगे मशूर सिंगर के लाज़ करें ने कहा सारी दुनिया अमिताब के लिए कर रहे है परातना जल्दी पूरा देश आपकी मुस्कान देखेगा साक्षिन दंदू करने अमिताब के जल्द ठीक होने की दूआ की अपना ख्याल रखने को कहा इंडिया टीवी के चैमें रज़त शर्मा ने भी अमिताब बच्चन के जल्द ठीक होने की दूआ की कवता ठीक कर लिखा पतुज़ड की जएद में हूँ मौसम जरा पतन है तो मौबाइल के मंदर में हमिताब के जल्द ठीक होने के लिए पूज़ा पाठ हमिताब की तश्वीर रखकर रुद्राबिशे लखनओ में भी दुआउं का दौर भगवान से बिख बी के ठीक होने की प्राथना नेपाल के प्रधानवंतरी केपी शर्माउली ने भी हमिताब और उनके परिवार के लिए दुआ की का जल्द ठीक होने बहाना आया मुंबाई में आक्ट्रस रेखा का बंगला सील बीमसी ने बंगले के बाहर नोटिस जब काया रेखा का सेक्योर्टी गार्ट पॉजितिव बीमसी ने रेखा के बंगले को कॉरणा कंटेंडमेंट जोन खुछित किया असपास के पूरे इलाखे को सानिटाइज गया मुंबाई के बीकेसी इलाके के लिए एक हॉस्पिटल में सेक्योर्टी गार्ट कर चल रहा है इलाज प्रेखा की घर के बाहर तेनाद दो में से एक गार्ट कोरणा संखर बन अनुकमखेर के महावी कॉर्णा पोजिटिव भाई भाभी भणी भती जी को कॉरणा खेर निकाँ खुद ट्वीट कर इस बार में जानकारी दी अनुकमखेर के परिवारवालोंको कोकिला बेन श्पताल में फट्टिक राया गया और फिर कोरणा नेगटिव ट्वीट कर जानकारी थी टीवी आक्टर पार्थ भी कोरणा की चपेट में टीवी शोकी शूटिंग को रोखा गया महराश्रो के राजभवन में कोरणा की ईंट्री हुए 18 लोगों की रिपोर्ट पॉजटिव आई राजभवन के अब तक 57 करमचारियों की रिपोर्ट आई है राजभवन के 100 लोगों का टेस्ट करवाया गया महराश्र में कॉर्णा से आज 7,827 लोग संक्रमेट 173 लोगों की मौत महराश्र में आज 3,340 कॉरणा संक्रमेट स्वस्थ हुए राज्य में कुल 1,440,000 लोग ठीक हुए है मुंबाई में एक दिन में 1,308 लोग कॉरणा से संक्रमेट 49 की मौत हुई मरीजों की संख्याए 9,457 अमिं मुंबाई में 1,708 लोग ठाउं पढ़ा मांगलूरू में भी 1,708 लगी का लोग ठाउं मुंबाई के धारावी में आज कॉरणा के 5 नए मामले मरीजों की संख्याए 2,375 मुंबाई के दादर में आज कॉरणा 34 नए मामले माहे में 10 लोग कॉरणा की चपेट में बेश में एक दिन में सबसे ज़ादा कॉरणा संक्रमन का रिकॉर्ड 24 गंटे में 28,637 नए मामले देश में अब तक 8,49,553 पॉजिटिव मामले दिली में पिछले 24 गंटे में कॉरणा से 1573 नए केस अजाए 37 लोगों की मौत दिली में कॉरणा से कुल 1,12,494 लोग संक्रमन 89,968 मरीज रिकवर दिली में कॉरणा के 19,155 अक्टिव केस अब तक कुल 3,371 की मौत दिली में होम आइसोलेशन में रह रहे मरीजों की जान बचाएगा प्लास ओक्सीमीटर सीम केज रिवाल ने का ओक्सीजन कम होने पर तुरंट संपर करे यूपी में 24 गंटे में कॉरणा से 1403 संक्रमत हुए 25 की मौत हुई 11,490 अक्टिव मामले सीम योगी ने कॉरणा की जाज के लिए अलिगरवारनसी लखनाओ समेट आठ शेहरों में लाब का उद्खाजन किया का जल्थी हर जिले में सुविधा होगी कॉरणा से ने पटने के लिए योगी सरकार का नया प्लान यूपी में अब हर हफते एक वीक इन लॉकडाउन होगा यूपी में हफते में दो दिन का लॉकडाउन रहेगा हर शनिवार रविवार को सभी बाजार दफतर रहेंगे बन विजरात में कॉरणा के 872 नय मामले राज़सान में एक दिन में 153 लोग कॉरणा की चपेट में 4 की मौत मरीजों की संख्या 33,901 हर्याना में कॉरणा ग्राफ 20,000 के पार एक दिन में 648 नय मामले अभी तर 297 लोगों की मौत हुई गुर्ग्राम में कॉरणा की 112 नय केसे 139 मरीज आज रिकवर हुए 24 खंटे में कॉरणा से एक की मौत हुई पंजाब में एक दिन में कॉरणा से आठ की मौत हुई 231 लोग संक्रमन की चपेट में कुल मरीजों की संख्या 7587 पंजाब में मनरेगा के तहट स्कूल निर्मान का काम भी हो सकेगा राजे की शिक्षा मंत्री का ऐलान पिहार में कॉरणा के आज 1266 नए मामले आए राजे में कुल मामले बढ़कर 16305 हुए जारखण में एक दिन में 162 नए केसे संक्रमें तोकी संख्या 3680 अब तक 24 मरीजों की जान गई पज़मंगाल में कॉरणा करिया रिकॉर्ड एक दिन में 1560 नए मामले 26 की मौत उडिसा में कॉरणा मरीजों की तादाद 12,526 हुई अब तक 61 की मौत असम में एक दिन में कॉरणा के 535 नए मामले राजे में मामले बढ़कर 16,071 गोहाटी में एक हफते और बढ़ा लॉकडाउन कामरूप जिले में अगले 7 दिन कंप्लीट लॉकडाउन तमिलादू में आज कॉरणा से 4,244 नए मामले आए 68 की मौत हुई 3,617 मरीज रिकावर करनाटक में कॉरणा ने सारे रिकॉर्ड तोड़े 402 अभी तक 348 की मौत आंदर प्रदेश में आज कॉरणा के 1933 लोग संक्रमेत हुए 19 ने जान गवाई आंदर प्रदेश में कॉरणा से कुल 39,168 लोग संक्रमेत कुल 388 की मौत हुई केरल में कॉरणा के मरीजों की संख्या 7,438 तक कहुची अब तक 29 ने जान गवाई कुरुचेरी में अब तक 1418 लोग कॉरणा की चपेट में कॉरणा के 671 अक्टिव मामले निमाचर प्रदेश में कॉरणा से 1191 लोग संक्रमेत राजे में मातर 256 अक्टिव मामले श्री नगर में रेज जोन में लागू होगा कंप्रीट लॉक डाउन हर गतिविधी पर रोक लगेगी श्री नगर में अब तक 47,000 लोगों के कॉरणा टेस्स कराए गए हैं जिले में आब तक 99 कंटेन्मेंट जोन श्री नगर में कॉरणा की रफ्तार में कमी आई मास ना पहलने पर अब एक हजार का जर्माना भी लगेगा सी आर पिएफ ने चलाया आखिल भारती व्रिक्षा रोपन अभियान गुरुग्राम के खादपुर में ग्रे मंत्री में भी हिस्सा लिया अमिच्छा ने सुरक्षा बलू की तारीफ की कहा करोना के खिलाफ लड़ाई में जवानों की एहम भूबे का दुनिया भर में आख 50,000 से जादा पॉजिटिव मामले अब तक 1,28,000 लाग से जादा मरीज दुनिया में अब तक 5,68,000 से जादा लोगों ने जान गवाई 75,000 लाग से जादा रेकावर हुए अमेरिका में अब तक 1,36,000 से जादा लोगों की मौत हुई कुल 33,56,000 से जादा संक्रमेंट प्राजील में अब तक 18,40,000 से जादा संक्रमेंट अब तक 71,000 से जादा की मौत पूस्ट में कॉरोना के के 7,77,000 के पार अब तक 11,000 से जादा लोगों की मौत स्पेन में कॉरणा के मरीज 3 लाग के पार अब तक 28,000 से जादा की जान गई मेक्सिको में भी कॉरणा मरीज 3 लाग के करीब महुंचे अब तक 24,000 से जादा लोगों की मौत हुई कॉरणा के मामले में टॉप 5 में पेरू अब तक 3,22,000 से जादा पॉजिटिव मामले चिली में कॉर्णा के कुल 3,12,000 से जादा केस अब तक 6,881 लोगों की जान गई परिचिन में कॉर्णा के केस 2,888,000 के पार अब तक 44,000 से जादा की मौत पाकिस्तान में कॉर्णा मरीजों की तादार 2,500,000 के करीब पहुची अब तक 5,197 लोगों की मौत हुई पांगलादेश में भी तेजी से बढ़ रहे हैं कॉरणा के मामले अब तक 1,83,000 से जादा केसस एरान में कॉरणा मरीजों की संख्या 2,57,000 के पार अब तक 12,000 से जादा की मौन जर्मनी में करना के केस 2 लाक के करी पहुँचे अब तक 9000 से जादा की मौत प्रांस में करना के 170 लाक जादा मामले अब तक 30,000 लोगों की मौत पहुँचे